तो अब class 10th का वो question जो सबसे ज़्यादा important है और जिसकी सबसे ज़्यादा demand रहती है किसी भी student से पूछो technometry का आप कौन सा question पढ़ना चाहते है मेरे से तो उनका सिर्फ एक ही answer होता है कि question number 5 करा दीजिए ये बिल्कुल समझ में नहीं आती कि ये technometric identity कि ये question कैसे solve किये जाने चाहिए तो मैं कहूँगा कि आपको चाहिए दो चीजे अगर आपको formula याद है तो तो ये आपके जाएगा ऐसे और अगर आपको formula नहीं याद है तो ये आपके जाएगा ऐसे ठीक है उपर से निकल जाएगा कुछ भी समझ में नहीं आएगा अगर आपको चाहते हो कि ये सारे question बिलकोल आसानी से समझ में आ जाए तो आपको याद होने चाहिए formula कौन-कौन से formula है जो आपको याद होने चाहिए वो मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर जो identity आपने पड़ी है वो पहली identity होती है sin square theta plus cos square theta equals to 1 दूसरी जो identity आपने पड़ी है वो है 1 plus 10 square theta ये प्यारे बच्चों हुआ करता है सैक square theta के और third identity जो आपने पड़ी है वो है 1 plus cot square theta ये एक्वल होता है प्यारे बच्चों को सैक square theta के चीक है और इनी से आपको और भी identity मिल जाती है sin square theta को हम यहीं पर रखते है sin square theta cos square theta इधर आ जाता है तो ये एक identity बन सकती है और cos square theta को अगर हम यहीं पर रखते है तो एक और identity बन जाती है 1 minus sin square theta चीक है main identity हमारे पास क्या है sin square theta plus cos square theta equals to 1 तो यहाँ पर हमने क्या किया sin square theta इधर ही रखा cos square theta को अधर ले गए तो एक नई identity बन गई cos square theta को इधर ही रखा sin square theta को अधर ले गए तो एक और identity बन जाती है इसी तरह से यहाँ भी बना सकते है आप 10 square theta ऐसे ही रखो sec square theta यह 1 उधर ले जाकर minus कर दो चीक एक और identity यहीं बन सकती है कि आप 10 square 1 को उधर ले गए थे इस बार आप क्या करो 1 इधर ही रखो और 10 square theta उधर ले कर जाओ यह है तो यह एक identity बन जाएगी इसी तरह से आप इसका भी बना सकते हो बड़े आसानी से cot square theta को इधर ही रखो और कुसेक square theta 1 उधर ले जाओ minus 1 या 1 इधर ही रखो कुसेक square theta minus क्या ले जाओ cot square theta यह identity इन identity को यह identity आपको याद होनी चाहिए इसके साथ-साथ आपको जो identity याद होनी चाहिए फोर्थ नंबर की वो है हमारे पास 10 theta एकवल होता है किसके sin theta upon cos theta के या 5th identity जो मुझे याद होनी चाहिए वो है cot theta equals to cos theta upon sin theta यह ठीक है इतनी identity जिस student को याद है वो बड़े आसानी से इन सारे questions को कर सकता है जब भी आप trigonometry का question करते है या mathematics में कोई भी question करते है और अगर आपको लगता है कि यह chapter आपको कम समझ में आता है या आपको hard लगता है तो मैं आपको कहूँगा कि आप अपना mindset ऐसे करिए कि किसी भी question को करने से पहले उसके basic concept को समझ लीजिए उसके बाद उसके basis पर कुछ examples करिए उसके बाद exercise पर move करना है आपको यह होती है process नमबर one basic concept नमबर two examples और उसके बाद नमबर third पर आती है exercise ठीक है यह process अगर आप लेकर चलेंगे तो आपको कभी कोई problem नहीं आने वाली है अब suppose करो जैसे यह आपके सामने एक question आया इस question को आपको करना है तो आप अपने mindset ऐसे करना है यह question को देखते ही आपको बोलना है कि यह दुनिया का सबसे आसान वाला question है mathematics का सबसे आसान वाला question कौन सा है तो answer है यह यह बात आपको हर question से पहले अपने mind को समझा रही है ठीक है? सबसे आसन वाला question कौन सा है? यह है अब यह आसन वाला question तो है इसको start कैसे किया जा इसको करना कैसे है तो उसके लिए मैं आपको basic सी बात बता दूँ कि अगर आपने ये identity याद कर ली है तो इस question में कोई problem नहीं आएगी ये मेरी guarantee है लेकिन अगर आपने ये identity याद नहीं किये तो इसकी एक भी line आपको समझ में नहीं आईगी इस बात की भी guarantee है ये बात आ रही है आपको समझ में तो ये identity कहां से आई कैसे करते हैं, ये proof कैसे करते हैं इसके लिए आपको देखना है exercise 8.4 का part 1 वो वीडियो देखिए ये सारी बात आपको समझ में आजाईगी कि ये कहां से आया, ठीक है अभी फिलाल हम बात कर रहे है exercise 8.4 का question number 5 जब भी मैं trigonometric identity के question करता हूँ तो मैंने अपने दमाग में एक strategy बनाई है कि कोई भी question trigonometric identity का करिए तो उसको sign और cause में change करिए सबसे पहले strategy क्या है sign और cause में change करना चीक है तो sign और cause में change करने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ सबसे पहले लेकर चल रहा हूँ इसकी left hand side left hand side मेरे पास प्यारे बच्चों है कुसेक theta minus cot theta इसका क्या whole square चीक अब इसको मुझे किस में change करना है question आते ही सबसे पहला काम sign cos में change करना तो sign cos में change करने के लिए कुसेक को sign की form में क्या लिख सकते हैं तो answer है 1 upon sin theta क्या लिख सकते हैं 1 upon sin theta minus cot theta को क्या लिख सकते हैं cos theta upon sin theta ठीक है जिन बच्चों ने वीडियो नहीं देखा है last video तो उसमें फर्स्ट आपने exercise जब पढ़ी होगी तो वहाँ पर मैंने आपको बता दिया था sign theta equal होता है 1 upon cos theta के cos theta equal होता है प्यारे वच्चों 1 upon sec theta के 10 theta equal होता है किसके 1 upon cot theta के cot theta equal होता है किसके 1 upon 10 theta के ठीक है और इसके बाद next आता है हमारे पास sec theta this is equal to 1 upon cos theta and next हमारे पास उगा करता है cos theta और यह equal होता है 1 upon sin theta के ठीक है तो यह जो term है यह मैंने exercise 8.1 का जो part 1 बनाया था वहाँ पर यह करके दिखाया है कि यह कैसे आते है तो यह आप वहाँ से समझ सकते हैं लेकिन फिलाल बस हमें इनको यूज करना है ठीक है तो आप देखिए जब मैंने question को करना start किया तो मैंने strategy बनाई sign cosmo change करना है लेकिन problem में इन कहाँ पर आई कि हमें trigonometry की identity वाले question क्यों नहीं आते है problem यहाँ पर आती है जैसे ही cosect theta को next step में ले गया तो यहाँ पर लगया प्यारे बच्चो पहला formula cosect theta को क्या लिखते है one upon sign theta अब ये बात आपको पता ही नहीं है तो आप कैसे करोगे इसको नहीं कर पाऊगे तो इसका मतलब यह है कि आपको यह relation याद होने चाहिए इन में से यह relation मैंने use कर लिया cosect theta किसके एक कल होता है one upon sign theta के यानि कि जैसे ही पहला step किया पहला यहाँ पर formula apply हो गया अब इसके बाद minus लगाया और minus लगाते ही आपने देखा कि दूसरा formula apply हो गया cos theta cos theta की value कितनी है cos theta upon sign theta cos अपन sign तो यहाँ पर प्यारे बच्चो लग गया यह दूसरा formula तो आप सोचिए कि अगर आपको यह formula ही नहीं याद हो तो आप इसके आगे करोगे कैसे तो इससे आपको सिर्फ एक बात समझ में आई होगी कि यह अगर formula किसी बच्चे को याद है तो तो उसको कोई problem नहीं आने वाली है कोई problem नहीं आने वाली है अब सोचो किसी student को यह formula नहीं याद है और मैंने यहाँ पर पढ़ाना सुरू किया कुसे एक theta होता है 1 upon sin theta cos theta cos upon sin theta उसको क्या समझ में बात आएगी कुछ भी बात समझ में नहीं आने वाली है क्योंकि उसको पता ही नहीं है कि यह ऐसा होता है और यह ऐसा होता है ठीक है तो अगर आपने नहीं याद किया है तो इस वीडियो को देखने से पहले यह सारे formula आपको याद होने चाहिए उसके बाद यह solve कर सकते हैं किसी भी book का कोई भी question RS Agrawal, RD Sarma जो मन में आता हो आपको वो book लीजिए उसका सबसे hard वाला question उठाईए सिर्फ इतनी बात याद कीजिए और वो question हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं अब इसके बाद simple mathematics पूरा question sign cost में change हो चुका है ठीक अब इसके बाद हमें लेना है LCM LCM ले लिया मैंने LCM में क्या आएगा sin theta साइन से sin cancel 1 1 into 1 साइन से sin cancel 1 1 into cos theta और इस whole quantity का क्या चल रहा है square ठीक है आप आगे बताईए 1 minus cos theta का उपर आगया whole square और नीचे sin theta का whole square या जिसको हम क्या लिखते है sin square theta फिर से कुसे एक theta को 1 upon sin theta कहते है cot को cos upon sin theta कहते है इन दोनों का ले लिया LCM तो 1 minus cos theta आगया उपर ठीक है कोई problem नहीं आता है ये वाले square उपर numerator के साथ अलग से कर लिया और sin नीचे denominator के साथ अलग से इपनेट कर लिया ठीक है यहां तक भी कोई problem नहीं अब 1 minus cos theta का जो whole square चल रहा है क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ 1 minus cos theta और 1 minus cos theta ऐसे बिलकुल आसान नहीं है तो square है ना तो उस bracket को दो बार लिख सकता हूँ कोई problem नहीं आता है अब बात आती है sin square theta के sin square theta को मैं क्या लिख सकता हूँ तो answer है 1 minus cos square theta तो मैंने यहां पर लिखा sin square theta को 1 minus cos square theta अब फिर से वही बात कि यहां पर sin square theta का यह जो formula लगाया है sin square theta किसके एक्कल होता है 1 minus cos square theta के तो इतने step के अंदर 1, 2, 3 तीन formula आ चुके हैं यह आपको याद होने ही चाहिए sin square theta को लिखते हैं 1 minus cos square theta इसके बाद 1 minus cos theta ऐसे ही ठीक है और 1 minus cos theta यह भी ऐसे ही ठीक है upon क्या मैं इस 1 को ऐसे लिख सकता हूँ 1 का square 1 का square 1 होता है तो यहां पर 1 का square लिख लिया मैंने अब यह formula बन गया a square minus b square a square minus b square प्यारे बच्चों आप पढ़के आए हो यह होता है a minus b और a plus b यह बिल्कुल आसान है यह तो a minus b a plus b अब यहां यह bracket और यह bracket सेम है इसको cancel कर दो तो answer क्या बचा 1 minus cos theta upon में क्या 1 plus cos theta यह हमें लेका राना था देखिए कितना आसान वाला question है फिर से देखिए board पर ध्यान दीजिए kusac theta minus cos theta का whole square यह हमें proof करना है kusac theta is one upon sin theta cos theta का formula cos upon sin ठीक यह formula मैंने यहां पर लिखे हुए है आपको याद नहीं है तो अभी फिलाल यहां से देखते जाईए sin यह लिखा 1 minus cos theta यह लिखा whole square चल दा square separate कर दिया यहाँ whole square है तो इसको bracket को दो बार लिख सकते है sin square theta का formula यह board पर लिखा हुए this is 1 minus cos square theta ठीक है 1 minus cos square theta तो sin square theta को मैंने क्या लिख दिया यहाँ पर 1 minus cos square theta और 1 को मैंने लिख लिख लिया फिर 1 का square इससे benefit यह हुआ कि यह बन गया a square minus b square a minus b a plus b ठीक यह cancel out हुआ और यह हमारे सामने answer आ गया तो यह plus minus करना तो बिलकुल basic है कोई problem नहीं है main है यहाँ पर जो तीन identity use हुई है वो आपको याद होनी चाहिए तो यह बिलकुल एक आसान वाला question ऐसे हो गया अब problem क्या है सुनिए मेरी बात जान से अगर इस question में आपको कोई भी step समझ में नहीं आया है तो मैं फिर से कहूंगा कि आपको सिर्फ identity नहीं याद है अगर आपको identity याद है तो इसमें ऐसी कोई भी चीज नहीं की गई है जो आपको समझ में ना आती हो फिलकुल आसान है देखिए मैं आपको एक और आसान वाला question करके दिखाता हूं टिग्नोमेट्रिक identity के question करने की strategy number one question को sign theta और cos theta में change नहीं दिखरना है यह question देखिए यह question पहले से किस form में है तो answer है यह पहले से sign और cos की form में है तो इसको direct solve करना शुरू कर देंगे हम one plus sign a plus one plus sign a upon cos a this ठीक क्योंकि पहले से sign cos की form में है इसलिए इसको direct solve करना शुरू करना है क्या करना है else हम लेना है one plus sign a and cos है this LCM ले लिए पहले हो चो अब इस one plus sign a स one plus sign a cancel क्या बचा को से को से का multiply इसमें कराओ तो क्या आ जाएगा cos square a plus को से से को से cancel one plus sign a का one plus sign a में कराओगे तो one plus sign a का whole square यह तो simple math सेल रहा है कोई problem ही नहीं अभी तक और अभी तक कोई identity भी नहीं उज़ हुई simple LCM लिए अब नीचे one plus sign ए ऐसे ही ठीक है और साथ में क्या चल रहा है cos से यहाँ तक भी कोई problem नहीं अब इसके बाद cos square है यह भी ऐसे ही ठीक है plus a plus b का whole square तो यह होता है a square plus b square plus 2ab a square plus b square plus 2ab यह formula हुआ गरता है ठीक है यह तो बिलकुल आसान है अब यहाँ पर आकर यह हमारे पास identity आ जाती है वो यह cos square plus sin square तो यह सबसे पहली identity आपने जो यहाँ पर पड़ी है वो यह sin square theta plus cos square theta यह किसके एकवर होता है 1k एकवर होता है ठीक है यह बात आ रही है आपको समझ में तो यही identity मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ कैसे cos square plus sin square यह किसके एकवर होता है 1k इन दोनों को मिलाकर मैंने यह 1 लिख लिया plus एक 1 यह लिखा हुआ है ठीक है plus और क्या लिखा हुआ है 2 sin अब कौन में 1 plus sin and cos है फिर से cos square और sin square मिलकर 1 यह लिखा हुआ है यह वाला 1 यह लिखा हुआ है 2 sin यह लिखा हुआ है ठीक कोई प्रावल्म नहीं यहां तक इसके बाद आगे 1 और 1 मिलकर कितना 2 plus 2 और plus में क्या चल रहा है 2 sin यह तो बिलकुल आसान वाला कुष्चन है 1 plus sin और 7 में क्या चल रहा है cos है ठीक अब इन दोनों में से क्या common 2 common तो 1 plus sin यह बचा यहां से 2 common ले लिया तो क्या बचा 1 plus sin और नीचे क्या चल रहा था 1 plus sin and cos ठीक यह भी समझ में आता है 1 plus sin यह से 1 plus sin यह कैंसल तो क्या बचा 2 upon cos 2 upon cos से बचा 2 बच गया और यह cos से बच गया अब 1 upon cos से कहीं पर लिखाओ तो 1 upon cos से कहीं लिखाए गया हाँ यह 1 upon cos theta यह किस के एकवल होता है sec theta के एकवल होता है तो यानि की 2 तो ऐसे ही ठीक है 1 upon cos से को हम क्या लिख सकते हैं sec यह आपके सामने answer आ गया ठीक है तो जब भी आपके सामने कोई भी question आएगा तो सबसे पहला काम आपका क्या है सबसे पहला काम आपका यह है कि आप अपने आपको इतनी सी बात समझा दे एक बात mindset यह कर लेनी है कि question को cause or sign में change करना है cause or sign में change करने के बाद question को आगे बढ़ाना है अगर मैं इस question की बात करूँ तो यह question पहले से cause or sign में था इसलिए मुझे change नहीं करना पड़ा ठीक है question को मैंने लिखा इसके बाद मैंने लिया इनका LCM LCM नेने के बाद 1 plus sign से 1 plus sign cancels हुआ cause into cause मिलकर cause square बना cause से cause से cancels 1 plus sign का यहाँ multiply कर आया तो यह बन गया whole square ओके कोई problem नहीं अब A plus B का whole square मैंने यहाँ पर open कर दिया था ठीक इसके बाद cause square plus sign square को मैंने 1 लिख लिया था और बागी की quantity यहाँ पर लिख लिख लिए यह 1 और 1 मिलकर बन गया था 2 और पीछे जो चल रहा था 2 sign यह मैंने यहाँ लिख लिया 2 दोनों में से आ गया common 1 plus sign से 1 plus sign cancel हो गया अब upon में मेरे पास बचाता 1 upon cause से और 1 upon cause को हम क्या लिख सकते है second तो इस question में यूज हुई वो यहाँ पर यूज हुई कि 1 upon cause को हम क्या लिखते है second तो identity यूज करनी है आपको तो main चीज है कि identity याद करिए ठीक है एक और आसान वाला question दिखाता हूँ question नमर 5 का part 3 part 3 बड़ा आसान वाला question है देखिए सबसे पहली बात यह है दुनिया का सबसे आसान वाला question दूसरी बात इसको किस में change करना है sign और cause में change करना है ठीक है करते है 10 theta 10 theta को हम जानना चाते हैं कि sign और cause की term में कैसे लिख सकते हैं तो answer है 10 theta equal होता है sign upon cause के और cot equal होता है cause upon sign theta के ठीक है तो इसी चीज को हम use कर लेते है 10 theta this is sign theta upon cause theta यह मैं लेकर चला हूँ left hand side ठीक है यह आपको लिखना है इसके बाद इसको solve करना है 1 minus cot theta किसके एकवल होता है cause theta upon sign theta के ठीक है plus बिलकुल आसान वाला question cot theta फिल से cos theta upon sin theta 1 minus 10 theta बताएए क्या होता है sin theta upon cause theta बिलकुल आसान है इसमें तो कुछ किया ही नहीं है मैं अभी तक 10 theta को मैंने क्या लिखा है sign upon cause cot जहाँ-जहाँ लिखा है वहाँ पर क्या लिख दिया है cause upon sign तो यह दोनों identity तो हमें याद है ठीक है जो अच्छे वच्छे है उनको सबको याद है अब इसके बाद sin upon cause sin theta upon cause theta यह ऐसे ही लिखा रहे ने दिया ठीक नीचे लेना हूँ मैं LCM नीचे जब मैंने LCM लिया तो नीचे LCM में आया sin theta यह ठीक है उपर क्या आ जाएगा sin theta minus cos theta LCM लेना सबको आता है sin theta minus cos theta ठीक है प्लस यहाँ पर चल दा है cos theta upon sin theta और यहाँ पर मैं ले रहा हूँ LCM जैसे मैंने इधर लिया तो वैसे इधर LCM ले रहा हूँ cos theta और यह आ जाएगा cos theta minus sin theta ठीक है यह आज़े टी लिखा और नीचे LCM ले लिया यह adjective लिखा नीचे LCM ले लिया ठीक अब इसके बाद क्या होता है mass में यह quantity जाती है यहाँ पर multiply होने और यह quantity इसके साथ multiply है similarly यह quantity जाती है multiply होने यहाँ पर और यह quantity यहाँ multiply होती है ठीक है और नीचे क्या बचेगा मेरे पास? cos theta और साथ में sin theta minus cos theta. यह चल रहा हो, ठीक. प्लस, जब यह cos theta यहां जाएगा, जब यह cos theta यहां जाएगा, तो यह बना देगा इसको cos square theta upon sin theta के साथ यह आएगा. sin theta और cos theta minus sin theta. क्या कर दिया सर यह? sin theta का multiply यहां कराया, sin square theta और यह cos theta और यह चीज एक साथ लिखी जाएगी. ऐसी cos theta का multiply यहां करा दिया, तो cos square theta और यह और यह term एक साथ लिखा जाएगा. बिल्कुल आसान है. अभी तक क्या identity हो जोई है? सिर्फ यह दो identity. ठीक. अब इसके बाद. मैं अब चाहता हूँ कि मैं इसका LCM ले लूँ. लेकिन LCM लेने में problem अभी इस step में यह है, कि sin, cos, यह bracket और यह bracket. चार चीज़ा हैं मुझे लेनी पड़ेंगी. जबकि मैं क्या चाहता हूँ? कि मुझे पास कम से कम quantity LCM में आएग. तो मैं क्या कर रहा हूँ? इस bracket को और इस bracket को same बनाना चाहता हूँ. एक जैसे यह देखें. यहाँ पर लिखा हुआ है sin theta minus cos theta. यहाँ लिखा है cos theta minus sin theta. अगर मैं यहाँ से minus का sin common ले लूँ. तो यह उल्टा हो जाएगा. और यहाँ भी क्या लिखा होगा फिर? sin theta minus cos theta. इस बात का क्या मतलब है? देखिए ध्यान दीजिए. sin square theta upon. यह लिखा हुआ है cos theta. और 7 में क्या चल रहा है? sin theta minus cos theta. ठीक. अच्छा. अब ध्यान दीजिए. यहाँ पर उपर लिखा हुआ है cos square theta upon में. sin theta. ठीक है? यह मैंने लिख लिए वहाँ पर. cos square theta लिख लिख लिए, sin theta लिख लिख लिए. अब इसको मैं उल्टा करके लिखना चाहता हूँ. उल्टा करने का लिखने का मतलब मेरा हो गया कि मैं यहाँ से minus का sin common ले रहा हूँ. तो जो यहाँ से minus का sin बहार आएगा, वो इस plus को क्या बना देगा? minus. और यह हो जाएगा, उल्टा. तो यह क्या बन जाएगा? sin theta minus cos theta. यह है. अब आप देखें. क्या किया? cos theta sin theta sin theta minus cos theta. यह हमने ले लिया calcium. चीक है? क्या किया? फिर से समझिए. cos theta sin theta sin theta minus cos theta cos theta minus sin theta. यह ऐसे चल दा था. मैं चाहता हूँ कि यह दौनों bracket एक जैसे हो जाएग. सेम बन जाएग. इसके लिए मैंने क्या किया? यहाँ से minus का sin common ले लिया. अगर क्या बन जाएगा? minus बन जाएगा. चीक है? इस समझ आ रहा है? तो अब इससे क्या हुआ? cos theta sin theta minus cos theta यह ऐसे ही लिखा मैंने. जब यहाँ से minus का sin common ले आता तो वो यहाँ आ गया. अब यह bracket change हो गया. sin theta minus cos theta. चीक है? अब इसके बाद. अब cos theta से cos theta cancel. bracket से bracket cancel. sin theta into sin square theta. this is sin cube theta minus. sin theta से sin theta cancel. bracket से bracket cancel. cos theta into cos square theta. this is cos cube theta. अब इसके बाद. यहाँ पर एक identity मैं यूज कर रहा हूँ. that is aq minus bq. this is equals to a minus b a square plus a b plus b square. यह identity आपने class 9 में पढ़ी है. ठीक है? तो यह identity यहाँ आपर में यूज कर रहा हूँ. aq minus bq. aq minus bq क्या होता है? a minus b. a minus b. bracket में a square plus a b plus b square. यह होता है? ठीक है. और अपन में क्या चल दा है? cos theta sin theta sin theta minus cos theta. यह चल दा है? ठीक. sin theta minus cos theta से sin theta minus cos theta cancel out. क्या बचेगा? sin square theta plus cos square theta. this is 1 plus sin theta cos theta. अपन में क्या चल रहा है? cos theta sin theta. equals 2. इसको separate करो. 1 upon cos theta sin theta plus sin theta cos theta upon sin theta cos theta. इसको separate कर दिया? ठीक. बिल्कुल आसान. अब इसके बाद. यहाँ पर sin theta cos theta हो गए, cancel. तो यह हमारे पास आएगा 1 plus. 1 upon cos theta क्या आउता है? sec theta. 1 upon sin theta क्या आउता है? cos theta. यह हमारे पास answer आ जाएगा. तो कैसे किया? फिर से समझी है एक बार. फिर से starting से. सबसे पहली strategy. यह बिल्कुल आसान वाला खुशन है. ठीक है? दूसरी strategy हमारे पास यह है. कि हम sign और cos में change परने वाले हैं. तो 10 को change किया. sign upon cos. cot को cos upon sign में change किया. यहाँ पर हमने LCM लिया. यह यहाँ पर LCM लेंगे. तो यह cos theta LCM में आएगा. और यह बन जाएगा cos theta minus sin theta. टिक. अब यह sin theta यहाँ multiply होगा तो sin square theta आएगा. cos theta जब यहाँ multiply होगा तो cos square theta आएगा. ओके. यह भी बिल्कुल आसान है. अब इस step के बाद क्या किया गया? यहाँ पर यह दौरों bracket same बनाने के लिए यहाँ से minus cos common लिया. और जो minus का sin common आया उसने इसको minus बना दिया. प्लस को minus इससे क्या बन गया? sin theta minus cos theta. अब यहाँ पर LCM लेंगे तो तीन quantity LCM में आएगी. cos theta, sin theta और यह bracket. ठीक है? अब cos से cos cancel और यह bracket cancel होगा. तो sin theta बचा. इस sin theta का multiply यहाँ कर आएगे. sin cube theta. इसके बाद sin से sin cancel, bracket से bracket cancel. cos theta into cos theta is cos cube theta. यहाँ पर आकर एक identity मैंने लगाई है. वो है AQ minus BQ. That is A minus B, A square plus AB plus B square. इससे क्या benefit हुआ? sin theta minus cos theta से यह quantity cancel out होगी. क्या बचा मेरे पास? sin square theta plus cos square theta. उसको लिख लिए हमने 1 plus sin theta cos theta added. अप आप में मेरे पास क्या चल रहा है? cos theta, sin theta. इसको मैंने कर लिया separate. दोनों के नीचे अलग-अलग. 1 के नीचे अलग. और sin theta cos theta के नीचे अलग कर लिया. इससे यह cancel out हो जाएगे. तो यह quantity मिलकर बचेगी मेरे पास 1. और 1 upon cos theta को sec theta. और 1 upon sin theta के आज आएगा? को sec theta. तो मैं दिखाता हूँ आपको बिलकुल आसान वाला question आ गया है. हमारे पास question number 5 का part 4. देखिए कैसे करना है? left hand side लेकर चलना है. strategy मेरी बिलकुल clear है. पहली strategy है कि यह है दुनिया का सबसे आसान वाला question. और दूसरी strategy है इसको sign cos में change करना. ठीक है? तो sec को sign cos में change कैसे कर सकते हैं? 1 upon cos theta. sec को क्या लिख सकता हूँ? sign या cos के term में 1 upon cos theta. ठीक है? sec को फिर से 1 upon cos theta. यह बिलकुल आसान है लिखना. ठीक. अब इसके बाद next step. यहाँ पर ले रहा हूँ मैं LCM. तो LCM कैसे लोँ? cos A आएगा LCM में. ठीक. cos A plus 1. cos A plus 1. और upon में 1 upon cos A. यह आ जाएगा. ठीक. यह समझ आ रहा है आपको. अब cos A से cos A हो गया. cancel. तो क्या बचा? 1 plus cos A. जहाँ बची है पहरे बच्चो 1 plus cos A. cos A से cos A cancel हो गया. नीचे 1 बचा था. 1 से इसको डिवाइड करा हो गया तो 1 plus cos A ही आएगा. तो कैसे किया? फिर से. कुश्चन ये था मेरे पास. इसमें मैंने sec को लिख लिया 1 upon cos A. फिर से sec को लिख लिया 1 upon cos A. यहाँ ले लिया मैंने LCM. LCM जब मैंने लिया. तो यह आ गया उपर cos A plus 1. और नीचे LCM चल जा था cos A. और नीचे 1 upon cos A. cos A से cos A cancel हो गया. तो ये quantity मेरे पास बच गई. अब इसके बाद. प्यारे बच्चों, मैं यहाँ पर एक step लिखने वाला हूँ. जो step मुझे है याद. मैंने कर लिया है याद. और आपको भी करना पड़ेगा याद. अगर आप इसको और आगे ले जाकर ये लाना चाहते हो. तो. ठीक है? अगर आप नहीं याद रख सकते हो. तो मैं आपको एड़वाईज करूँगा कि left hand side solve करो. और इसके बाद right hand side solve करो. अभी फिलाल अगर ये answer मैं यहाँ पर छोड़ देता हूँ. तो ये है मेरा left hand side दा answer. ठीक है? इसके बाद अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आगे कैसे करें. तो आपको कौन सी side solve कर लेनी चाहिए? राइट hand side. फिलाल के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि इस step में करना क्या होता है? 1 plus cause को मैं 1 minus cause से नीचे और 1 minus cause से उपर multiply करा देता हूँ. अब आप कहोगे सर ये वाला सपना हमें कैसे आएगा? तो बेटा ये सपना आपको तब आएगा जब आप right hand side को देखोगे. रेट hand side में denominator में क्या चाहिए? तो answer है 1 minus cause से चाहिए. तो उसी से नीचे और उसी से उपर multiply करा दो. बिल्कुल आसान है. हाँ ना? अब उपर क्या होगा? A plus B, A minus B. ये बन गया A square minus B square. ये बन जाएगा. और नीचे क्या चल रहा है? 1 minus cause. इसको solve करते गए थे आप. तो 1 plus cause से पर पहुंचे थे. अब इसके बाद आपको लाना था ये नीचे 1 minus cause से. तो नीचे 1 minus cause से आपने multiply कराया. उपर भी करा दिया. ठीक? यहाँ A plus B, A minus B. A square minus B square बन गया. और ये ऐसे ही ठीक है. अच्छा. अब 1 minus cause square A. ये क्या होता है? sin square A. तो 1 minus cause square A को हमें क्या लिख दिया? sin square A. और अपन में क्या चल रहा है? 1 minus cause A. ये आपका answer आगया. लेकिन, यहाँ पर कोई student कहाई जी, मुझे तो ऐसे कोई सपने नहीं आते. आप तो ये बताओ कि यहाँ से इसके बाद में जब यहाँ पहुँच जाओंगा, और ये मुझे फिर आगे नहीं पता चलता है कि क्या multiply, divide कराना है, तो क्या करना चाहिए? तो answer है कि आप left hand side को यहाँ तक solve करो. उसके बाद आप लिख लो right hand side. right hand side में हमारे पास है sin square a और 1 minus cos a. ठीक है? sin square a को हम क्या लिख सकते हैं? 1 minus cos square a. तो यहाँ लिख लो प्यारे बच्चो 1 minus cos square a और नीचे 1 minus cos a. Now, a square minus b square. This is a minus b and a plus b. और upon में क्या चल रहा है? 1 minus cos a. ठीक. इस bracket से यह bracket cancel. तो answer क्या आ गया? 1 plus cos a. ठीक. तो आप जब यहाँ से यहाँ तक आ जाएं और आपको कोई सपना ना आ रहा हो, तो आप क्या करो? right hand side solve करके left hand side और right hand side को equal दिखा दो. ठीक. तो कैसे करना है यह question? sec को लिखना है 1 upon cos a. फिर से sec को 1 upon cos a. उपर लेना है LCM. solve करके answer क्या आ गया? 1 plus cos a. इसके बाद लिखना है right hand side. right hand side में मेरे पास यह term given है. sin square को लिख सकता हूँ है 1 minus cos square. यहाँ पर 1 का लिख दूँगा square और इससे यह बन जाएगा a square minus b square. a square minus b square होता है a minus b, a plus b. इससे यह bracket और यह bracket cancel हो जाएंगे और यह हमारे सामने answer आ जाएगा. ठीक है? तो यह left hand side और right hand side equal आ गई. और जो थोड़े से smart बच्चे हैं वो क्या करेंगे? इस step पर आने के बाद वो देखेंगे कि यह चाहिए तो इससे उपर नीचे multiply करा देंगे और इसको solve करके direct left hand side से क्या लाकर दिखा सकते हैं? right hand side लाकर दिखा सकते हैं. तो यह है बिल्कुल आसान वाला एक question.